तो इस कहानी की शुरुआत होती है सोफिया नाम की लड़की को दिखाने से, जो दरअसल एक शार्क रिसर्चर थी। वो अपने साथियों के पास पैसिफिक ओशन में आई हुई थी शार्क को ट्रैक करने, जिसका नाम लिलिथ था। सोफिया और उसकी टीम पिछले काफी टाइम से लिलिथ को ट्रैक कर रही थी और आज भी इनकी यही सोच थी कि लिलिथ कब इनके रडार में वापस आएगी और ये लोग उसका सैंपल लेकर उस पर रिसर्च करेंगे। और फिर अचानक इन्हें रडार में ऐसे सिग्नल्स मिलने लगती हैं जैसे वो शार्क लिलिथ इनके एरिया में आ रही है। इसीलिए टीम के चार लोग, जिनमें सोफिया का हस्बैंड भी शामिल था, वो समंदर में कूद पड़े और लिलिथ को ढूंढने लगते हैं, जहां तभी इन्हें एक वेल का बेबी दिखाई देता है, जो हालांकि था तो बच्चा ही, लेकिन उसका साइज बहुत बड़ा था। और डरा देने वाली बात ये थी कि वो बेबी वेल मरा हुआ था, जिसके जिस्म का आधा हिस्सा गायब था। अब ये लोग सोच रहे थे कि इस वेल का कातिल कौन हो सकता है कि तभी इनके सामने वेल का खूनी आ ही जाता है। जी हाँ, वो और कोई नहीं लिलिथ ही थी, जो अब इनके सामने आ चुकी थी, जिसे देखकर ये लोग काफी घबरा जाते हैं, क्योंकि आज से दो महीने पहले जब इन्होंने लिलिथ को एग्जामिन किया था तो वो बस ढाई मीटर की थी और अब लगभग वो सात मीटर की हो गई थी, यानी सिर्फ दो महीने में वो तीन गुना बढ़ गई थी, जो बात सच में काफी चौंका देने वाली थी। अब यहाँ समझदारी तो ये थी कि इन लोगों को अपनी जान बचाकर चले जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ सबसे बड़ी गलती सोफिया का हस्बैंड कर देते हैं। अपनी मौत को सामने देखने के बावजूद भी उसे सैंपल लेने की पड़ी हुई थी, इसलिए वो शार्क की बॉडी से सैंपल लेने के चक्कर में लिलिथ को स्टैब कर देता है। और बस फिर क्या था, वही हुआ जिसका डर था। लिलिथ कंट्रोल से बाहर होकर टीम के चारों लोगों पर हमला कर देती है और उन्हें बुरी तरह काट कर टुकड़े टुकड़े कर देती है, जबकि सोफिया और उसकी एक साथी कश्ती में से बस की नज़ारा दूर से देख पा रही थी, हालांकि वो भी काफी डर गई थी। जब कुछ अमन होता है तो सोफिया भी ओशन में कूद जाती है इस उम्मीद के साथ कि शायद कोई जिंदा बचा होगा, लेकिन वहाँ पर तो बस टीम के लोगों के कटे पटे जिस्म के टुकड़े थे जिन्हें बुरी तरह लिलिथ ने मार दिया था। हर तरफ खून ही खून फैला हुआ था। और अब तभी लिलिथ सोफिया के सामने भी आ जाती है, जो किसी मॉन्स्टर से कम नहीं लग रही थी। वो अब सोफिया पर भी हमला करके घसीट कर उसे अपने साथ ओशन में ले जाने लगती है, पर किसी तरह सोफिया अपनी जान बचा लेती है। और यहाँ से सीन चेंज होकर आता है सीधा तीन साल के बाद, जहाँ सोफिया ने अब शार्क्स पर रिसर्च करना बंद कर दी थी और अब वो एक एक्वेरियम गाइड का काम किया करती थी, जहाँ आने वाले बच्चों को वो मछलियों और उनके बारे में बताया करती थी, जो चीज बच्चे काफी इंजॉय भी करते थे। अब यहीं पर हम एक लड़की मीका को देखते हैं, जो एक marine एक्टिविस्ट थी, समंदर के बारे में रिसर्च और जानकारी रखने और देने वाली। वो एक कंपनी को चला रही थी जिसका नाम सेवियर्स ऑफ सी था, जिनका काम ही marine लाइफ को बचाना था, यानी समंदर में रहने वाले हर क्रिएचर की हिफाजत करना उनकी जिम्मेदारी थी। अब मीका सोफिया से जाकर मिलती है, जिसे वो अपने हेडक्वार्टर ले आती है और उसे दिखाती है कि लिलिथ शार्क, जिस पर सोफिया कुछ साल पहले रिसर्च कर रही थी, वो कुछ ही टाइम में पेरिस के एक रिवर में आ रही है, यानी कि इनके शहर के ही रिवर में, और बस पेरिस के रिवर में एंटर होने ही वाली। इसीलिए मीका यहाँ चाहती है कि सोफिया लिलिथ को एग्जामिन करने में उनकी मदद करे, जिस पर सोफिया कहती है कि ये कोई बड़ी बात नहीं है, अक्सर शार्क्स मौसम की बदलने की वजह से एक जगह से दूसरी जगह चली जाती हैं और हाँ, पैसिफिक ओशन से रिवर में आना थोड़ा मुश्किल है। लिलिथ तो क्या, कोई भी शार्क रिवर के ताज़ा पानी में सरवाइव नहीं कर सकती, इसलिए वो यहाँ आने से पहले ही वापस लौट जाएगी। अब इस वजह के साथ साथ सोफिया का सदमे से भरा माजी भी था जो उसे शार्क्स पर एग्जामिन करने और उसे ट्रैक करने से रोक रहा था, इसीलिए कुछ इस तरह की वजहें देखकर सोफिया वहाँ से चली जाती है। अब हम दो लड़कों को उसी सन रिवर के पास खड़ा देखते हैं जिन्हें रिवर से दो छोटे छोटे मिसाइल्स मिलते हैं। तब यहाँ पर पुलिस आकर सभी मिसाइल्स को इकट्ठा कर लेती है और सबको बताती है कि दूसरी जंग के बाद से इस रिवर में छोटे छोटे मिसाइल्स और उनके शेल्स मिलती रहती हैं, इसीलिए डरने वाली कोई बात नहीं है। अब रात के टाइम मीका अपने एक दोस्त के साथ सन रिवर में आती है जो यहाँ हुए कार एक्सीडेंट की जांच करने आई थी, पर असल में वो तो ये एग्जामिन करने आई थी कि क्या लिलिथ इस रिवर में आ गई है, इसलिए मीका की दोस्त रिवर में कूद जाती है जहाँ वो शार्क के बड़े बड़े पंजों के निशान देखती है। पर तब यहाँ पुलिस भी आ गई थी इन दोनों को पकड़ने के लिए, क्योंकि इस तरह किसी भी केस की इन्वेस्टिगेशन करना गैर कानूनी था, इसलिए पुलिस मीका को पकड़ लेती है, जबकि उसकी दोस्त किसी तरह वहाँ से भाग निकलती है। अब हम सोफिया को देखते हैं जो अब लिलिथ को ट्रैक कर पा रही थी और उसे पता चलता है कि हाँ, लिलिथ सन रिवर में आ चुकी है। अगली सुबह पुलिस उस आदमी की लाश रिवर से निकालती है जिसकी कल रात कार एक्सीडेंट में मौत हो गई थी। अब लाश की हालत भी देखकर सब लोग काफी डर जाते हैं क्योंकि उसकी लाश का आधा हिस्सा गायब था। उसे देखने से साफ लग रहा था जैसे किसी बड़े से जानवर ने इसकी लाश को खाया है। अब यहाँ रिवर के बाहर ऑफिसर्स के साथ सोफिया और मीका भी थे और सोफिया साफ लफ्जों में उन्हें बता देती है कि ये काम और किसी का नहीं बल्कि लिलिथ का ही है और अब हमें शार्क को रोकना होगा अगर हम चाहते हैं कि लोग इस तरह शार्क के हाथों ना मरे। पर यहाँ मीका इस बात को गलत अंदाज में कुछ यूं समझ लेती है कि अगर हम चाहते हैं कि शार्क लोगों को ना मारे तो हमें शार्क को मारना होगा। उसे लग रहा था कि ऑफिसर्स सोफिया के साथ मिलकर शार्क को मार देंगे, तो बस इसीलिए वो शार्क को बचाने के काम पर लग जाती है क्योंकि जाहिर है वो marine सेवियर है, समुद्री क्रिएचर को बचाने वाली, तो इसीलिए वो ऐसा कर रही। पर सोचने वाली बात तो ये गलत ही है कि एक शार्क लोगों को मार रही है लेकिन वो उसे बचाना चाहती है। खैर, अगले दिन ऑफिसर्स और सोफिया सन रिवर में आ जाती हैं। उनका प्लान था कि वो रिवर में जाकर सीधा शार्क को पकड़ लेंगे। तब सोफिया शार्क को ट्रैक करने में उनकी मदद कर रही थी। सब कुछ ठीक ही चल रहा था, वो लोग शार्क को देखने ही वाले थे, लेकिन मीका यहाँ बहुत बड़ी गड़बड़ कर देती है। वो अपने हैकर दोस्त की मदद से सोफिया के ट्रैकर की सिग्नल्स को खराब कर देती है, जिससे कि अभी लोग शार्क को ट्रैक नहीं कर पाते और इससे जाहिर है उन ऑफिसर्स के लिए बहुत बड़ा खतरा आ गया था जो रिवर में गई थी। पर लिलिथ उस तरफ नहीं जाती और अपना रूट बदल लेती है, जिससे ऑफिसर्स को अपनी जान बचाने का मौका मिल जाता है और वो सही सलामत बाहर आ जाते हैं। पर ये काफी सीरियस कंडीशन बन जाती है कि शहर के बीचों बीच सन रिवर में मॉन्स्टर शार्क घूम रही है, इसलिए ऑफिसर्स ये बात जाकर मेयर को बता देती। तब मेयर परेशान होते हुए कहती है कि कैसे भी करके उस शार्क को रोकना होगा क्योंकि कुछ दिन बाद उसी सन रिवर पर एक बहुत बड़ा इवेंट होने वाला है, जिसे वो किसी भी सूरत में कैंसिल नहीं कर सकती। इसलिए ऑफिसर्स लिथ को रोकने के बारे में सोचने लगती हैं, जबकि मीका एक वीडियो बनाती है और उसे खुफिया तौर पर कई सारे marine एक्टिविस्ट के पास भेज देती है और लिलिथ शार्क के बारे में बताते हुए कहती है कि गवर्नमेंट उसे और उस जैसे और भी शार्क्स को मारना चाहती है, इसीलिए हमें आगे आना होगा और इन्हें बचाना होगा, बेशक ये शार्क्स हम लोगों को खाए क्यों ना जाए। फिर वो कहती है कि इसके लिए आज रात हमें पेरिस के कैटाकॉम में आना होगा। कैटाकॉम दरअसल पेरिस के नीचे बनाई गई एक टनल सुरंग है जो पूरे पेरिस के नीचे फैली हुई है। अब मीका अपना पूरा प्लान अपने साथियों को बता तो देती है, लेकिन उससे पहले ही उसकी एक दोस्त पुलिस के पास पहुंच गई, उन्हें इस खुफिया प्लान के बारे में सब कुछ बता देती है, जहां उन लोगों को पता चला कि इस टाइम शार्क पेरिस की कैटाकॉम में ही है। फिर जैसे ही रात हुई, मीका उन marine एक्टिविस्ट के साथ कैटाकॉम आ जाती है, जहां सोफिया और ऑफिसर्स भी आ गए थे क्योंकि उन्हें भी मीका के प्लान के बारे में पता चल गया था। यहाँ ऑफिसर्स और एक्टिविस्ट के बीच बहस होने लगी, जहाँ तभी मीका कैटाकॉम रिवर में कूद जाती है क्योंकि वो ये दिखाना चाहती थी कि शार्क्स इंसानों के लिए खतरनाक नहीं है। और फिर तभी वहाँ एक शार्क आ जाती है जो लिलिथ तो नहीं थी, जिसके साथ वहाँ और भी कई सारी शार्क्स आ जाती हैं। और बस फिर क्या था, शार्क ये साबित करती है कि सच में शार्क्स इंसानों के लिए बहुत खतरनाक है और इंसानों को तो नहीं छोड़ती। वो मीका पर बुरी तरह हमला कर देती है और उसे बहुत बुरी मौत देती है, यानी उसके जिस्म के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं, जो देखकर सारे marine एक्टिविस्ट घबराते हुए इधर उधर भागने लगते हैं और उनका फजूल सा जो प्लान था marine की लाइफ को बचाने का वो पूरी तरह तबाह हो गया था, क्योंकि उन्हें एहसास हो गया था कि हर चीज भले ही वो कोई जानवर ही क्यों ना हो, बचाने वाला नहीं होता। कुछ आपकी जान की दुश्मन भी होती है जिन्हें रोकना और मारना भी पड़ता है। इसी बीच बहुत सारे एक्टिविस्ट रिवर में गिर पड़ते हैं और शार्क्स का खाना बन जाते हैं। हर तरफ शार्क्स रिवर में इंसानों के टुकड़े टुकड़े करते नजर आ रहे थे, खून ही खून फैला हुआ था। पर जैसे तैसे इस सूरत हाल को काबू कर लिया गया, बचे हुए लोगों को सही सलामत वहाँ से बचा लिया जाता है। जिस दौरान एक शार्क को भी मार दिया गया था, जिसे अब सोफिया चेक करने लगती है। उसे पता चला कि ये शार्क एक फीमेल है जो तकरीबन दो माह की है, प्रेग्नेंट भी है और हैरानी वाली बात कि इसके पेट में ढेरों शार्क्स के बच्चे हैं। पता चलता है कि शार्क एक ऐसे प्रोसेस से बच्चे पैदा कर रही है जिसमें वो एक टाइम में बहुत ज्यादा बच्चे पैदा करने के काबिल होती है, वो भी बहुत ही जल्द छोटी उम्र में, जो चीज बहुत खतरनाक है क्योंकि ऐसे इनकी तादाद बहुत ही कम टाइम में बढ़ सकती है। और तो और ये ताज़ा पानी में भी सरवाइव कर सकती है, जो चीज इन्हें इनकी माँ लिलिथ से मिली, जिसने क्लाइमेट की मुश्किलात को झेलते हुए फ्रेश पानी में जीना सीख लिया था। ये लोग अंदाजा लगा लेते हैं कि ये शार्क्स हजारों की तादाद में हो सकते हैं जो सारे कैटाकॉम में रह रहे होंगे, इसीलिए वो फैसला करते हैं कि हम कैटाकॉम में धमाके करेंगे जिससे सभी शार्क्स वहीं मारे जाएंगे। अब अगले दिन वो स्विमिंग इवेंट आ जाता है जहां एक टाइम में बहुत सारे लोग रिवर में स्विमिंग करेंगे, तैरेंगे, क्योंकि ये बात लोगों को नहीं बताई गई थी। मेयर को शार्क्स के आने का खतरा था, लेकिन वो इवेंट को अपने फायदे के लिए कैंसिल नहीं करती, बल्कि ऑफिसर्स और ट्रेन marine को रिवर में उतार दिया गया। वो निगरानी करने लगती हैं। जहाँ रिवर की एक साइड पर काफी बड़ा जाल बांध दिया जाता है ताकि अगर कोई शार्क इस तरफ आए तो उसमें फंस जाए। जबकि सीनियर ऑफिसर सोफिया और अपने साथियों के साथ कैटाकॉम में आ गया था, क्योंकि वो वहाँ की मेन जगहों पर धमाके करने वाले थे। सब अपनी अपनी जगह पर पहुँच गई। सीनियर ऑफिसर और सोफिया एक साथ थे। वहाँ अंधेरा था। जैसे सीनियर ऑफिसर ने फ्लैश लाइट ऑन की, हम बहुत ही डरावना सीन देखते हैं। ऑफिसर के चारों तरफ हजारों की तादाद में छोटे छोटे शार्क्स के बच्चे घूम रहे थे, जिससे वो काफी घबरा जाते हैं, क्योंकि हालांकि ये बच्चे थे लेकिन इतने ताकतवर थे कि किसी के भी टुकड़े टुकड़े कर सकते थे, क्योंकि छोटे होने के बावजूद इनका साइज काफी बड़ा था। सभी बॉम्ब्स को अपनी अपनी जगह पर फिक्स कर दिया गया था, लेकिन बॉम्ब के फटने से पहले एक शार्क सीनियर ऑफिसर पर हमला कर देती है, पर वो किसी तरह बॉम्ब को ब्लास्ट कर देते हैं, जिससे हालांकि वो खुद तो काफी जख्मी हो गया था, लेकिन शार्क के कुछ बच्चे मर जाते हैं और सीनियर ऑफिसर को ऊपर खींच लिया जाता है। अब जब सोफिया वापस नीचे रिवर में जाती है तो उसके सामने से लिलिथ गुजर रही थी, जो अपने बच्चों की लाशों के टुकड़े देखकर काफी दुखी हो गई थी और गुस्से में भरी हुई थी। और वो सोफिया को तो देख नहीं पाती, लेकिन गुस्से से भरी हुई उस जाल को तोड़ देती है और उस जगह आ जाती है जहाँ स्विमिंग रेस शुरू हो गई थी। अब लिलिथ यहाँ आकर एक आदमी के एक ही झटके में दो टुकड़े कर देती है, जिससे हर तरफ अफरा तफरी मच जाती है। और तभी यहाँ बहुत सारे शार्क्स भी आ जाते हैं जो जाहिर है लिलिथ के कहने पर ही आए थे। ये शार्क्स कैटाकॉम में नहीं रह रहे थे, इसलिए धमाके से नहीं मरे और उनकी तादाद बहुत ज्यादा थी। ये शार्क्स रिवर में तैर रहे लोगों पर बुरी तरह हमला कर देती हैं। एक ही पल में रिवर खून से लाल हो गया, हर तरफ उनकी लाशों के टुकड़े टुकड़े बिखर गए थे। इसी के साथ यह सबसे बड़ी गलती ये हुई कि ऑफिसर ने शार्क को स्नाइपर से शूट कर दिया, जिसके कुछ निशाने पानी में पड़े मिसाइल्स पर लग जाते हैं, जो दूसरी जंग से वहाँ पड़े हुए थे, लेकिन डिफ्यूज नहीं थे, पूरी तरह एक्टिव थे। जिससे होता ये है कि एक मिसाइल के फटने से ढेरों मिसाइल्स फटने लगते हैं। ऐसा होते ही बड़े बड़े धमाकों के साथ वहाँ सुनामी जैसा सीन बन जाता है। रिवर का पानी हर तरफ फैल जाता है, जो मेयर के साथ साथ पेरिस के बहुत बड़े हिस्से को अपने साथ ले डूबता है। बहुत बड़ी तबाही मच जाती है। सिर्फ सोफिया और सीनियर ऑफिसर ही बचती है, जो अपने चारों तरफ तबाही को देख रही थी। आस पास लाशें और ढेरों शार्क्स घूम रही थी और बताया जा रहा था कि ये शार्क्स सुनामी की वजह से आसपास के एरिया में भी जा रहे हैं, जिस वजह से वो पूरे कंट्री में ही फैल चुकी हैं। और सबसे खतरनाक बात, वो अब यहाँ से पूरी दुनिया में ही फैल जाएंगे और बहुत बड़ी तबाही लाएंगे, जिससे इंसानियत और दुनिया का नामो निशान मिट जाएगा, जो चीज बहुत खतरनाक है। और इसी दिल दहला देने वाली एंडिंग के साथ ही ये कहानी Under Paris यहीं पर खत्म हो जाती है।